इस बैठक के बाद AIMTC और सरकार ने ट्रक ड्राइवर से काम पर लौटने की अपील की है। ट्रक ड्राइवर्स की हड़ताल से जुड़े अपडेट्स। मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत 10 राज्यों से पेट्रोल-डीजल पंप खाली हुए। चंडीगढ़ में शर्तों पर पेट्रोल-डीजल दिया गया। छत्तीसगढ़ में पुलिस की कस्टडी में पेट्रोल सप्लाई किया गया। यूपी के मैनपुरी में प्रदर्शनकारी ड्राइवरों को हटाने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे। बिहार के हाजीपुर, राजस्थान के अजमेर, मध्य प्रदेश के खरगोन में भी पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच झड़प हुई। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में मंगलवार को दो याचिकाओं पर सुनवाई की। कोर्ट ने राज्य सरकार को निर्देश दिया है कि हड़ताल तुरंत खत्म करवाकर परिवहन बहाल करवाएं। ट्रकों की हड़ताल का आम आदमी पर असर। इस हड़ताल का आम आदमी पर सीधा असर देखने को मिला। ट्रकों की हड़ताल होने से दूध, सब्जी और फलों की आवक नहीं हुई और कीमतों पर इसका सीधा असर देखने को मिला। वहीं पेट्रोल-डीजल की सप्लाई रुकने की अफवाह के बाद पेट्रोल पंपों पर लोगों की भीड़ देखने को मिली। भारत में 95 लाख से ज्यादा ट्रक हर साल 100 अरब किलोमीटर से ज्यादा की दूरी तय करते हैं। देश में 80 लाख से ज्यादा ट्रक ड्राइवर हैं, जो हर दिन जरूरत का सामान एक शहर से दूसरे शहर ट्रांसपोर्ट करते हैं। राज्यों में हड़ताल के हालात क्या असर पड़ा? मध्य प्रदेश, इंदौर में करीब 900 बसें बंद, खरगोन में पुलिस प्रदर्शनकारियों के बीच झड़प। केंद्र और ट्रकर्स बॉडी में हड़ताल खत्म करने पर सहमति। AIMTC ने हड़ताली ड्राइवर्स से काम पर लौटने की अपील की। नई दिल्ली पाँच घंटे पहले। देश के कई राज्यों में ट्रक ड्राइवर्स की हड़ताल से पेट्रोल-डीजल की किल्लत हो गई। इसके साथ ही फल सब्जी समेत अन्य जरूरी सामानों के दाम बढ़ गए। केंद्र सरकार और All India Motor Transport Congress AIMTC के बीच मंगलवार को हड़ताल खत्म करने पर सहमति बन गई। इसके बाद सरकार की ओर से नई दिल्ली में केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने मीडिया से कहा, हमने आश्वासन दिया है कि हिट एंड रन का नया कानून AIMTC से चर्चा के बिना लागू नहीं किया जाएगा। इस बैठक के बाद AIMTC और सरकार ने ट्रक ड्राइवर से काम पर लौटने की अपील की है। ट्रक ड्राइवर्स की हड़ताल से जुड़े अपडेट्स। मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत 10 राज्यों से पेट्रोल-डीजल पंप खाली हुए। चंडीगढ़ में शर्तों पर पेट्रोल-डीजल दिया गया। छत्तीसगढ़ में पुलिस की कस्टडी में पेट्रोल सप्लाई किया गया। यूपी के मैनपुरी में प्रदर्शनकारी ड्राइवरों को हटाने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे। बिहार के हाजीपुर, राजस्थान के अजमेर, मध्य प्रदेश के खरगोन में भी पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच झड़प हुई। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में मंगलवार को दो याचिकाओं पर सुनवाई की। कोर्ट ने राज्य सरकार को निर्देश दिया है कि हड़ताल तुरंत खत्म करवाकर परिवहन बहाल करवाएं। फोटोज में देखें हड़ताल का असर। पंजाब के अमृतसर में लोग प्लास्टिक की बोतल और कैन लेकर पेट्रोल लेने पहुंचे। महाराष्ट्र के सोलापुर की मंडी में पड़ी प्याज की बोरियां, हड़ताल के कारण इनका ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो पाया।
महाराष्ट्र के ठाणे में कई पेट्रोल पंपों के बाहर नो पेट्रोल-डीजल के बोर्ड लग गए। पंजाब के जलंधर में पंप पर नोटिस लगाता कर्मचारी, इसमें लिखा है स्टॉक न होने से पंप बंद रहेगा। तेलंगाना के हैदराबाद में पंप के बाहर पेट्रोल के इंतजार में खड़ी गाड़ियों के कारण एक तरफ का रोड ब्लॉक हो गया। भोपाल में बस और टैक्सी ड्राइवर्स की हड़ताल के कारण आम लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। प्रदर्शनकारियों ने नारेबाजी कर हिट एंड रन कानून को वापस लेने की मांग की। बिहार, वैशाली में ड्राइवर्स पर पुलिस ने बंदूकें तानी, विवाद बढ़ा तो भागे। बिहार के हाजीपुर में पुलिस और हिट एंड रन कानून का विरोध कर रहे ट्रक ड्राइवर आमने सामने आ गए। विवाद इतना बढ़ गया कि पुलिस ने विरोध कर रहे लोगों पर बंदूकें तान दी। इससे ड्राइवर आक्रोशित हो गए और आरपीएफ के जवानों पर टूट पड़े। बवाल बढ़ने पर रेल पुलिस के जवान वहां से जान बचाकर भागे। सिलसिलेवार पड़े हड़ताल का घटनाक्रम। एक जनवरी, हड़ताल का तीसरा दिन, 900 बसें नहीं चली, पेट्रोल पंप पर भारी भीड़। केंद्र और ट्रकर्स बॉडी में हड़ताल खत्म करने पर सहमति, AIMTC ने हड़ताली ड्राइवर्स से काम पर लौटने की अपील की। नई दिल्ली पाँच घंटे पहले देश के कई राज्यों में ट्रक ड्राइवर्स की हड़ताल से पेट्रोल-डीजल की किल्लत हो गई। इसके साथ ही फल सब्जी समेत अन्य जरूरी सामानों के दाम बढ़ गए। केंद्र सरकार और All India Motor Transport Congress AIMTC के बीच मंगलवार को हड़ताल खत्म करने पर सहमति बन गई। इसके बाद सरकार की ओर से नई दिल्ली में केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने मीडिया से कहा, हमने आश्वासन दिया है कि हिट एंड रन का नया कानून AIMTC से चर्चा के बिना लागू नहीं किया जाएगा। इस बैठक के बाद AIMTC और सरकार ने ट्रक ड्राइवर से काम पर लौटने की अपील की है। ट्रक ड्राइवर्स की हड़ताल से जुड़े अपडेट्स। मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत 10 राज्यों से पेट्रोल-डीजल पंप खाली हुए। चंडीगढ़ में शर्तों पर पेट्रोल-डीजल दिया गया। छत्तीसगढ़ में पुलिस की कस्टडी में पेट्रोल सप्लाई किया गया।
हिट एंड रन कानून में हुए नए बदलाव के खिलाफ कई राज्यों में ट्रक ड्राइवर्स की हड़ताल के चौथे दिन केंद्र सरकार ने केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने मंगलवार को All India Motor Transport Congress से मीटिंग की।
यूपी के मैनपुरी में प्रदर्शनकारी ड्राइवरों को हटाने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे।
इसके बाद हड़ताल खत्म करने को लेकर सहमति बनी। केंद्रीय गृह सचिव ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि
सरकार ये बताना चाहती है कि ये नए कानून एवं प्रावधान अभी लागू नहीं हुए हैं। हम ये भी बताना चाहते हैं कि भारतीय न्याय संहिता की धारा 106 दो को लागू करने से पहले All India Motor Transport Congress से विचार विमर्श करने के बाद ही निर्णय लिया जाएगा। हम All India Motor Transport Congress तथा सभी वाहन चालकों से अपील करते हैं कि आप अपने अपने कामों पर वापस लौट आएं।
हड़ताल की वजह से मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत 10 राज्यों से पेट्रोल-डीजल पंप खाली हो गए। चंडीगढ़ में शर्तों पर पेट्रोल-डीजल दिया गया। महाराष्ट्र के ठाणे में कई पेट्रोल पंपों के बाहर नो पेट्रोल-डीजल के बोर्ड लगे दिखाई दिए। मंगलवार को भी प्रदर्शनकारियों ने कानून के खिलाफ देश भर में नारेबाजी और चक्का जाम किया। दरअसल AIMTC हिट एंड रन कानून को सख्त बनाने का विरोध कर रही है। संगठन के आह्वान पर ही चक्का जाम और हड़ताल शुरू हुई। AIMTC की अगली बैठक 10 जनवरी को होगी। ब्यूरो।
दिसंबर बीत चुका है, लेकिन मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में एक दिन भी शीतलहर नहीं चली। वहीं दूसरी तरफ दिल्ली, यूपी, बिहार और झारखंड जैसे राज्यों में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। आखिर दिल्ली में ज्यादा तो भोपाल में कम सर्दी क्यों पड़ रही है? दिसंबर में मध्य प्रदेश, राजस्थान जैसे राज्यों में एवरेज से ज्यादा तापमान क्यों रहा? भास्कर एक्सप्लेनर में जानेंगे ऐसे ही सवालों के जवाब। आमतौर पर भारत में सर्दी 20 नवंबर से शुरू होकर 20 फरवरी तक रहती है। देश में सर्दी के मौसम को तीन हिस्सों में बांटा गया है, pre winter season, peak winter season और पोस्ट विंटर सीजन। इस बार जयपुर में दिसंबर के महीने में 23 दिन औसत से ज्यादा तापमान रहा। इसी तरह भोपाल में दिसंबर के ज्यादातर दिन औसत अधिकतम तापमान ज्यादा रहा, यानी ज्यादातर दिन गर्म रहे। पटना, लखनऊ और दिल्ली में दिसंबर महीने में ज्यादातर दिन न्यूनतम तापमान औसत से कम रहा और यहां कड़ाके की ठंड पड़ी। एक्सपर्ट्स के मुताबिक इस बार पूरे देश में बाकी सालों की तुलना में कम दिन सर्दी पड़ेगी। आईएमडी भोपाल के मौसम वैज्ञानिक वेद प्रकाश के अनुसार दिसंबर महीने में मध्य प्रदेश में 34 साल बाद ऐसा हुआ कि एक भी दिन शीतलहर नहीं चली। दिसंबर की तरह जनवरी में भी पंजाब, हरियाणा, जम्मू जैसे राज्यों को छोड़कर बाकी राज्यों में कम दिन सर्दी पड़ेगी। राजस्थान के मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक जनवरी के पहले हफ्ते में भी तापमान कम होने की कोई संभावना नहीं है। छत्तीसगढ़ के मौसम वैज्ञानिक बताते हैं कि वहां दिसंबर में एक भी दिन कोल्ड वेव जैसी स्थिति नहीं बनी है और अगले 10 दिन तक छत्तीसगढ़ में शीतलहर या ज्यादा ठंड पड़ने की संभावना नहीं है। कमजोर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस हवा के अलावा दिसंबर से फरवरी तक अल नीनो के पीक पर रहने की वजह से भी इस बार सर्दी कम पड़ रही है। भारतीय मौसम विभाग के पूर्व डायरेक्टर आनंद शर्मा के मुताबिक अल नीनो की वजह से देश के कुछ हिस्से में कड़ाके की ठंड पड़ सकती है, जबकि कुछ हिस्सों में सामान्य से ज्यादा तापमान रहेगा। जनवरी 2024 के पहले हफ्ते में देश भर में कहीं भी बारिश होने की संभावना नहीं है। वहीं राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में कम सर्दी क्यों पड़ रही है, आइए समझते हैं। वेदर एक्सपर्ट्स के मुताबिक इसके पीछे दो वजह हैं। पहली, प्रशांत महासागर में अल नीनो एक्टिव है। इन राज्यों में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से ठंड होती है। इस बार वेस्टर्न डिस्टर्बेंस अल नीनो की वजह से पहाड़ों पर बर्फबारी तो हुई, पर बर्फीली हवा देश के बाकी राज्यों में नहीं पहुंची। और दूसरी, ठंडी उत्तरी और गर्म नम पूर्वी हवाएं आपस में मिलती रहीं, जिससे तापमान नहीं गिरा। दूसरी तरफ बिहार, यूपी, दिल्ली में शीतलहर चल रही है, जिसके लिए वेस्टर्न जेट स्ट्रीम और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जिम्मेदार हैं।
वेस्टर्न जेट स्ट्रीम भूमध्य सागर से आती है और साल भर चलती है। ये काफी स्ट्रांग हवा होती है जो सर्दी के मौसम में बारिश या बर्फबारी कराने के लिए जिम्मेदार है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस समुद्र के तापमान में बदलाव की वजह से होता है। दरअसल तापमान बदलने से हवाओं की दिशा बदलती है। वैज्ञानिकों के मुताबिक ये हवाएं उत्तर भारत में हिमालय से टकराती हैं, जिससे यहाँ ठंड में बर्फबारी या बारिश होती है। हिमालय से चली बर्फीली हवाएं मैदानी इलाकों में सर्दी बढ़ाती हैं। कृषि के लिहाज से देखा जाए तो ये समय रबी फसलों जैसे गेहूं, आलू, चना, मसूर आदि के लिए बेहद जरूरी होता है। कृषि वैज्ञानिकों के मुताबिक जनवरी या उसके बाद होने वाली बारिश और बर्फबारी से काफी नुकसान झेलना पड़ता है। अमेरिकी संस्था NOAA के मुताबिक अल नीनो ईयर में अमेरिका, कनाडा और इसके आसपास के देशों में कम ठंड पड़ेगी। वहीं भारत, पाकिस्तान समेत दक्षिण एशियाई देशों के कुछ हिस्से में कड़ाके की ठंड पड़ेगी।
जापान के टोक्यो में लैंडिंग से पहले एक विमान कोस्ट गार्ड के प्लेन से टकरा गया। इसके बाद जोरदार ब्लास्ट हुआ और प्लेन में आग लग गई। जलता हुआ प्लेन एयरपोर्ट पर लैंड हुआ। फ्लाइट में मौजूद यात्रियों और क्रू मेंबर को तुरंत मशक्कत करके बाहर निकाला गया। जापान एयरलाइंस के प्रवक्ता के मुताबिक होकाइडो के शिन चितोसे एयरपोर्ट से रवाना हुए विमान में करीब तीन सौ सड़सठ पैसेंजर्स और 12 क्रू मेंबर सवार थे।
वहीं जिस कोस्ट गार्ड के प्लेन से ये विमान टकराया उसमें छह क्रू मेंबर्स मौजूद थे। इनमें से पांच की इस हादसे में मौत हो गई।
इस हादसे में कितने लोग घायल हुए हैं इसकी जानकारी अब तक सामने नहीं आई है। जापान की ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री मामले की जांच कर रही है। हादसे को देखते हुए हानेडा एयरपोर्ट के सभी रनवे को बंद कर दिया गया है। कई फ्लाइट्स नरीता एयरपोर्ट की तरफ डाइवर्ट की जा रही है। जापानी एयरलाइंस की फ्लाइट 516 ने जापानी समय अनुसार करीब 4 बजे न्यू चितेसा एयरपोर्ट से उड़ान भरी थी और करीब पांच बजकर चालीस मिनट पर टोक्यो लैंड होने वाली थी, लेकिन उससे पहले ही प्लेन हादसे का शिकार हो गया।
ड्राइवर्स की हड़ताल के कारण आम लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। प्रदर्शनकारियों ने नारेबाजी कर हिट एंड रन कानून को वापस लेने की मांग की। राजस्थान के अजमेर में कलेक्टरेट पर विरोध प्रदर्शन करते ट्रक ट्रेलर एसोसिएशन और ड्राइवर यूनियन के पदाधिकारी। यूपी के लखनऊ में बस बंद होने से यात्री परेशान दिखे। जींद में बस और ऑटो ऑपरेटर सोमवार से हड़ताल पर हैं। हिट एंड रन मामले से जुड़ी जरूरी जानकारी। ट्रकों की हड़ताल का आम आदमी पर असर। इस हड़ताल का आम आदमी पर सीधा असर देखने को मिला। ट्रकों की हड़ताल होने से दूध, सब्जी और फलों की आवक नहीं हुई और कीमतों पर इसका सीधा असर देखने को मिला। वहीं पेट्रोल डीजल की सप्लाई रुकने की अफवाह के बाद पेट्रोल पंपों पर लोगों की भीड़ देखने को मिली। भारत में 95 लाख से ज्यादा ट्रक हर साल 100 अरब किलोमीटर से ज्यादा की दूरी तय करते हैं। देश में 80 लाख से ज्यादा ट्रक ड्राइवर हैं, जो हर दिन जरूरत का सामान एक शहर से दूसरे शहर ट्रांसपोर्ट करते हैं। राज्यों में हड़ताल के हालात क्या असर पड़ा? मध्य प्रदेश, इंदौर में करीब 900 बसें बंद, खरगोन में पुलिस प्रदर्शनकारियों के बीच झड़प।
भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर समेत अन्य शहरों के बस स्टैंड से बसें नहीं चलीं। जरूरी सामानों की आवाजाही पर भी असर पड़ा। मध्य प्रदेश में हड़ताल का ज्यादा असर रहा। मप्र में एसोसिएशन के पदाधिकारी विजय कालरा ने कहा, प्रदेश में छह लाख ट्रक हैं। डेढ़ लाख ट्रक दो दिन से खड़े हैं। औपचारिक ऐलान से स्थिति बिगड़ सकती है। ट्रांसपोर्ट कांग्रेस ने कहा, देश में पचानवे लाख ट्रक हैं, तीस लाख से ज्यादा का खड़े हैं। इसके अलावा एमपी, राजस्थान, महाराष्ट्र, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, गुजरात, छत्तीसगढ़, पंजाब, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश भी हालात बिगड़ने लगे।